नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत देश के सबसे बड़े बिजनेसमैन गौतम अडानी से। जी हां, गौतम अडानी एक ऐसा नाम जो मोहताज नहीं है, जो परिचय के मोहताज नहीं है। जी हां, गौतम अडानी की केवल पहुंच भारत में ही नहीं है, विदेशों में भी है। गौतम अडानी विश्व में तीसरे पायदान पर थे। जी हां, एक वक्त में तीसरे पायदान पर थे अमीरी के मामले में, लेकिन आज सत्रहवें अठारहवें नाम नंबर पर चल रहे हैं। माना जा रहा खिसक रहे हैं, इक्कीसवें बाईसवें पर भी खबर सामने आई है। लेकिन अपने दर्शकों को बता दें, लगातार अडानी ग्रुप बर्बाद होते ही फूट फूट कर रो रहे हैं गौतम अडानी। तो वहीं दूसरी तरफ सरकार से बड़ा झटका लगता नजर आ रहा है। जी हां, बता दें देश के अंदर गौतम अडानी के हजारों करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट को बंद कर दिया गया है। इसके साथ ही साथ टेंडर तक को रद्द कर दिया गया है। अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गौतम अडानी के चार हजार पांच हजार करोड़ के प्रोजेक्ट को रद्द कर दिया। तो वहीं हिमाचल में सीमेंट फैक्ट्री डाली थी गौतम अडानी ने, जिसके बाद हिमाचल की सरकार ने इस पूरे प्रोजेक्ट को रद्द कर दिया। खबर यह सामने आती है कि जिस तरीके से गौतम अडानी को लगातार एक के बाद एक झटका लग रहा है। और दूसरी बड़ी खबर है, अडानी ग्रुप दिवालिया घोषित होने के कगार पर। जी हाँ, Adani power, Adani gas, Adani mines, Adani greenery, तमाम अगर शेयरों की बात करें तो अडानी ग्रुप के शेयर लाल निशान के साथ चल रहे हैं और लाल निशान के साथ बैठ रहे हैं। हफ्ते भर से शेयर मार्केट में अडानी ग्रुप के शेयर की लगातार गिरावट देखने को मिल रही है और सरकार का अडानी से किनारा कर लेना ये बताता है कि सरकार ने अडानी को उनकी हाल पर छोड़ दिया है, क्योंकि योगी सरकार ने इसका बड़ा प्रमाण दिया है। लेकिन इन सब के बीच में गौतम अडानी की पत्नी, जी हाँ, गौतम अडानी की पत्नी प्रीति अडानी की संपत्ति को लेकर एक बड़ा खुलासा हुआ है। कितने करोड़ों की मालकिन है प्रीति अडानी और क्या प्रीति अडानी को भी झटका लग रहा है? क्या प्रीति अडानी की संपत्ति भी जा रही है और क्या वाकई अब प्रीति अडानी की संपत्ति नीलाम भी हो सकती है? एक रिपोर्ट अपने दर्शकों को दिखाते हैं। दुनिया भर में एक से बढ़कर एक लव स्टोरीज देखी हैं, पर इनमें से अधिकतर की शुरुआत बहुत ही साधारण होती है। बड़े से बड़े इंसान की लव लाइफ देखें तो ये बहुत ही साधारण है और ऐसा ही कुछ था देश के सबसे अमीर और दुनिया के चौथे सबसे अमीर व्यक्ति गौतम अडानी के साथ। गौतम अडानी ने पिछले दो सालों में जितनी तरक्की की है उतनी शायद ही किसी और ने की हो। पूरी जिंदगी में उन्होंने अपने बिजनेस सेंस का लोहा मनवा दिया। वैसे तो गौतम अडानी की दौलत भरपूर है, लेकिन उनका रहन सहन और उनकी लाइफ स्टाइल आज भी बहुत सिंपल है और उतनी ही सिंपल है उनकी लव स्टोरी।
जी हाँ दोस्त, अपने दर्शकों को बताएं गौतम अडानी की पत्नी प्रीति अडानी के बारे में। गौतम अडानी अपनी पत्नी प्रीति अडानी के बारे में बताते हैं कि प्रीति अडानी ही उनकी पत्नी है जो कि उनका हर वक्त साथ देती हैं। गौतम अडानी ने बताया कि बीच में कई बार उनको जब मुश्किलें आई तो प्रीति अडानी ने उनका पूरा सहयोग दिया। प्रीति अडानी के पिता सेवंती लाल ने अपनी बेटी के लिए गौतम अडानी को पसंद किया था। उस वक्त गौतम ने अपना ग्रेजुएशन भी पूरा नहीं किया था और प्रीति जो हैं, जो कि डेंटिस्ट की पढ़ाई कर रही थी, उन्हें लगा कि गौतम उनके लिए ठीक नहीं है। सेवंती लाल जी अपनी बेटी को ये समझाना चाहते थे कि इंसान की काबिलियत को देखा जाता है, अगर उसमें काबिलियत हो तो उसे अपने पैरों पर खड़े होने में समय नहीं लगेगा। सेवंती लाल जी को प्रीति के लिए गौतम से बेहतर कोई लड़का समझ नहीं आ रहा था और आखिरकार उन्होंने गौतम भाई और प्रीति को मिलवाने की बात की। दोनों ने पहली मुलाकात की और एक दूसरे से बात की और उसके बाद दोनों ही शादी के लिए मान गए। ये वो दौर था जब शादी ब्याह को लेकर इतना डाउट नहीं होता था लोगों के मन में। उस दौर में साधारण मानसिकता वाले दो लोग एक दूसरे के लिए परफेक्ट होते थे। बस यही था गौतम भाई और प्रीति बेन का हाल। और दोनों ने उस मुलाकात के बाद शादी का फैसला लिया और मई उन्नीस सौ छियासी को दोनों की शादी हो गई। शादी के काफ़ी समय के बाद गौतम अडानी और उनकी पत्नी प्रीति दोनों एक दूसरे का हाथ बटाने लगे और बाकायदा प्रीति को यह बात समझ में आ गई कि गौतम अडानी ही उनके लिए उनके परफेक्ट पति हैं। हालांकि माना जा रहा है कि प्रीति ने भी अपनी कई संपत्ति बनाई है और प्रीति के पास भी करोड़ों अरबों रुपए की संपत्ति है। दरअसल इन दिनों गौतम अडानी पर जिस तरीके से तलवार लटकी हुई है और लगातार अडानी ग्रुप का बुरा हाल है, उसके बाद ये माना जा रहा है कि क्या अब प्रीति अडानी की संपत्ति पर भी जांच होगी, क्योंकि अभी तक केवल गौतम अडानी का नाम सामने आ रहा, उनकी पत्नी प्रीति अडानी का नहीं। माना यह जा रहा है कि प्रीति अडानी ने जो संपत्ति बनाई है क्या उसकी भी जांच हो सकती है। हालांकि गौतम अडानी का ये कहना है कि मुश्किल घड़ी में वो जैसे तैसे अपने आप को संभाल रहे हैं और आने वाले वक्त में उनके लिए वक्त बहुत बेहतर होता नजर आएगा। लेकिन ये कहने वाली बात है क्योंकि गौतम अडानी को हफ्ते भर से ज़्यादा हो गए, लगातार शेयर गिरता चला जा रहा है, अडानी ग्रुप की हालत खराब है, लगातार प्रोजेक्ट बंद पर बंद हो रहे हैं, अरबों खरबों रुपए का नुकसान हर रोज हो रहा है। माना यह जा रहा है कि गौतम अडानी की पत्नी प्रीति अडानी, उनकी संपत्ति को लेकर कुछ सूत्रों से खबर सामने आई है। खबर यह है कि प्रीति अडानी ने भी इस बीच में अपनी संपत्ति बनाई है, उनके पास उनकी कई गाड़ियां भी मौजूद हैं और ऐसे में विपक्षी पार्टियों का यह कहना है कि गौतम अडानी की संपत्ति और तमाम चीज़ों की जांच होनी चाहिए। अगर गौतम अडानी की संपत्ति और तमाम चीज़ों की जांच होती है तो शायद इसमें प्रीति अडानी का नाम भी शामिल होता नजर आएगा और शायद प्रीति की संपत्ति और तमाम उनके पास जो भी चीज़ें हैं वो सब जांच के दायरे में दिखते नजर आएंगे।
ये रिपोर्ट आपने देखी जिसमें विस्तार से हमने अपने दर्शकों को दिखाया। और देखिए जाहिर तौर पर इस वक्त इस तरह के हालात लग रहे हैं एक वक्त में। जी हाँ, देखिए मैं अगर कहूँ तो वक्त बदलते देर नहीं लगती और उगते सूरज को हर कोई सलाम करता है। जी हाँ, एक वक्त में चारों तरफ अगर चर्चाएं किसी और की किसी की हो रही थी तो वो थे गौतम अडानी। गौतम अडानी हर सेक्टर में छाए हुए थे, चाहे वो आईटी का सेक्टर हो या ग्रीनरी सेक्टर हो या कोयला का सेक्टर हो, डिफेंस का सेक्टर हो, सीमेंट का सेक्टर हो, खाने पीने के सेक्टर हो, हर सेक्टर में चारों तरफ केवल और केवल गौतम अडानी। अडानी साम्राज्य बढ़ता फल फूल रहा था, लेकिन हिंडनबर्ग की रिपोर्ट सामने आने के बाद अडानी ग्रुप का साम्राज्य पूरी तरह ध्वस्त हो चुका है। लगातार शेयर अडानी ग्रुप के गिर रहे हैं, लोग शेयर बेच दे रहे हैं और तो और माना जा रहा है कि निवेशकों का भरोसा पूरी तरह गौतम अडानी से हट चुका है। तो क्या अब आने वाले वक्त में गौतम अडानी की संपत्तियां नीलाम कर दी जाएंगी और अगर नीलाम होंगी तो उससे क्या निवेशकों का पैसा लौटाया जाएगा? आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।